Hello friends, creative Sarita channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सबको ब्यूटीफुल पैटर्न डिज़ाइन बनाना बताऊंगी फ्रेंड्स। और इस पैटर्न को फ्रेंड्स आप चाहे तो तोरण पट्टी में भी बना सकते हैं और इसका लेस भी बना सकते हैं फ्रेंड्स। और छोटे बच्चे के लिए hairband design बना सकते हैं जो बहुत ही खूबसूरत लगेगा। और इसको मैंने दो कलर में बनाया है फ्रेंड्स, आपको जो कलर पसंद हो आप उससे बनाइए। तो चलिए इस पैटर्न डिज़ाइन को हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बनाएंगे चैन। तो फ्रेंड्स मैंने टू प्लाई का ऊन लिया है और क्रोशिया 2.5 एम एम है। तो यहाँ पे मैंने एक चैन देखिए बनाया, दो, तीन, चार। तो इस तरह से हमें चार चैन बना लेना है। और देखिए यहाँ पे बनाएंगे ट्रिपल क्रोशिया। तो दो राउंड हमें क्रोशिया में धागा लपेटना है। और इसका जो फर्स्ट वाला देखिए नीचे जो चैन है उसमें से धागा निकालते हुए इसको हम बंद करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से इसको बंद कर लेना है। और यहाँ पे बनाएंगे दो चैन। दो चैन बना के नीचे यहाँ पे देखिए स्पेस है, इसके अंदर से देखिए मैं धागा निकाल के क्रोशिया में लेना है। इस तरह से एक बार देखिए हमने निकाला है, ये देखिए दो। इसी तरह से छः राउंड धागा निकाल के क्रोशिया में लेना है। तो मैं यहाँ पे धागा निकाल ले रही हूँ। तो छः राउंड हमने यहाँ पे धागा देखिए निकाल लिया है। अब इसको बंद करेंगे। वो बंद करने का तरीका है फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए इसके अंदर मैंने दो धागा रखा है और यहाँ पे बंद करेंगे। फिर दो धागा हमने इसके अंदर रखा है। तो इस तरह से इसको बंद करना है। यहाँ पे दो दो धागा इसके अंदर रख के और इसको बंद कर देना है। और लास्ट में देखिए क्रोशिया में तीन फंदा है, इनके अंदर से धागा मैं निकाल ले रही हूँ इस तरह से। और इसको पलट लेंगे, दूसरे साइड में करना है। फिर धागा क्रोशिया में लेंगे और यहाँ नीचे से देखिए इसके अंदर से फिर हमें छः राउंड धागा निकाल लेना है। जैसे अभी हमने आपको दिखाया बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पर भी बनाना है। और इसको भी दो दो फंदा बंद करते हुए लास्ट तक बंद कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से पत्ती डिजाइन बन जाएगा। अब यहाँ पे दूसरा धागा लगाएंगे, पहले फंदे में डालेंगे और एक चैन बनाएंगे इस तरह से। और जो धागा है इसका टाइट कर लेंगे थोड़ा सा खींच के। अब इसका देखिए जो फर्स्ट फंदा है फ्रेंड्स यहाँ पे ये वाला देखिए, इसके अंदर से हमें धागा निकाल के क्रोशिया में लेना है इस तरह से। एक फंदे में से एक निकाला और नेक्स्ट वाले फंदे में से ये देखिए जो नेक्स्ट फंदा है इसके अंदर से भी धागा निकालना है। तो इसमें से हम दो बार धागा निकालेंगे इस तरह से। फिर नेक्स्ट वाले फंदे में से एक बार धागा निकालना है और नेक्स्ट वाले फंदे में से दो बार धागा निकालना है।
और यहाँ पे देखिए नेक्स्ट वाले फंदे में से एक फंदा निकालना है, एक धागा। तो इसी तरह से फ्रेंड्स एक फंदे में से एक और नेक्स्ट वाले फंदे में से दो धागा निकालना है। और यहाँ पे लास्ट वाले फंदे में से दो धागा निकाल ले रहे हैं। इस तरह से धागे को निकाल लेना है। और इसके आगे देखिए तीन राउंड धागा हम लपेटेंगे क्रोशिया में। यहाँ पे देखिए तीन राउंड हमने धागा लपेट लिया है। अब देखिए जो बीच का पत्ती है और इसी के फंदे में फ्रेंड्स ये देखिए जो बीच में फंदा है इसी के फंदे में चैन बनाएंगे। तो इसके अंदर से देखिए धागा निकालते हुए इसको हम बंद करेंगे इस तरह से। तो यहाँ पे मैंने इसको देखिए बंद कर लिया है। अब बंद करते हुए देखिए जो धागा हमने क्रोशिया में निकाला था इसके अंदर हमने दो धागा रखा है। अब इसको बंद करेंगे, फिर यहाँ पे दो धागा इसके अंदर रखना है, इसको बंद करना है। तो इसी तरह से फ्रेंड्स दो दो धागा रख के इसको लास्ट तक बंद कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने इसको लास्ट तक बंद कर लिया है। अब इसके आगे एक चेन बनाएंगे। अब इसके फर्स्ट वाले फंदे में देखिए यहाँ से धागा निकाल के क्रोशिया में लेंगे इस तरह से। फिर नेक्स्ट वाले फंदे में से धागा निकाल के क्रोशिया में लेना है। फिर नेक्स्ट वाले फंदे में से धागा निकाल के क्रोशिया में लेना है। तो इसी तरह से एक एक फंदे में एक एक धागा निकाल के क्रोशिया में लेंगे। तो लास्ट फंदे तक हमने धागा निकाल लिया है। अब किनारे का जो चैन है इसमें से भी हमें चार राउंड धागा निकाल के क्रोशिया में लेना है। तो मैं धागा यहाँ पे निकाल ले रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने चार राउंड धागा निकाला है यहाँ से और इन धागों को अब हम बंद करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए ये जो हमने चैन बनाया था, ये लास्ट का जो चैन है उसी के फंदे में से धागा निकाल के हम यहाँ पे बंद करेंगे। ये देखिए इसको हमने बंद कर लिया और इसके अंदर दो धागा रखेंगे इस तरह से। ये देखिए दो धागा रख के इसको अब बंद करेंगे। बंद करते हुए इसके अंदर फिर हमें दो धागा रखना है और इसको बंद करेंगे फ्रेंड्स। और यहाँ पे देखिए इसके अंदर दो धागा रखना है, तो इसी तरह से दो दो धागा रख के इसको लास्ट तक बनाएंगे। तो यहाँ पे मैं सभी फंदों को बंद कर ले रही हूँ।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन हमारा कंप्लीट हो गया है, एक साइड का बन गया। इसी तरह से हम दूसरे साइड का बनाएंगे। तो इसको हम घुमा ले रहे हैं, ये देखिए यहाँ पे इस तरह से घुमा के, और फिर हम बनाएंगे डबल क्रोशिया बीच वाले फंदे में। जो पत्ती का देखिए बीच वाला ये फंदा है यहाँ पे, इसके अंदर से बनाएंगे डबल क्रोशिया। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से इसको बंद कर लेंगे। एक डबल क्रोशिया बन गया और फिर हम एक डबल क्रोशिया और बनाएंगे। एक ही फंदे में दो डबल क्रोशिया तैयार करना है यहाँ पे। ये देखिए दो डबल क्रोशिया बन गया और इसके आगे इसको पलटेंगे, इसको सीधा कर लेना है। ये देखिए इस तरह से धागा भी हमें चेंज करना है। फंदे में इसको डालेंगे और इसके आगे तीन चेन बनाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, तीन चेन बनाने के बाद हम बनाएंगे ट्रिपल क्रोशिया। तो दो राउंड धागा में क्रोशिया में लपेटना है इस तरह से। और देखिए यहाँ पे जो दो डबल क्रोशिया हमने बनाया, इसी के बीच वाले फंदे में ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने इसको बना लिया है ट्रिपल क्रोशिया। एक साइड में तीन चेन और एक साइड में ट्रिपल क्रोशिया है, बीच में स्पेस बनता है फ्रेंड्स। और यहाँ पे देखिए जो धागा है नीचे का, इसको भी हमें इस तरह से ऊपर कर लेना है और दो चेन बनाएंगे। और इस तरह से देखिए बीच में जो स्पेस है इसके अंदर से हम छः राउंड धागा निकाल के क्रोशिया में लेंगे। जैसे हमने फर्स्ट पत्ती बनाया था बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पर भी बना लेना है। वो छः राउंड धागा निकालने के बाद इसको दो दो फंदा बंद करना है, लास्ट तक इसको बंद कर लेना है दो दो फंदा करके। लास्ट में तीन फंदा रहेगा, इस तरह से निकाल लेंगे, फिर इसको पलटेंगे। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, इसके दूसरे साइड भी इसी तरह से डिजाइन को तैयार करना है। तो छः राउंड यहाँ पे धागा निकाल ले रहे हैं और इसके आगे दो दो फंदा इसको बंद करेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, पत्ती यहाँ पे तैयार हो गया है, इस तरह से बनेगा। और इसको हम सीधा करेंगे। अब यहाँ पे देखिए दूसरा धागा लगाएंगे इस तरह से। पहले तो फंदे में डाल के और एक चैन बना लेंगे और इसको उल्टा कर लेना है। देखिए फ्रेंड्स इस तरह से अब एक डिज़ाइन हमारा सीधा बनता है और एक डिज़ाइन उल्टा तरफ। तो इसके फर्स्ट वाले फंदे में से धागा निकालेंगे, एक बार धागा निकाल कर क्रोशिया में लेना है। नेक्स्ट वाले फंदे में से दो बार धागा निकालेंगे, फिर नेक्स्ट वाले फंदे में से एक बार धागा, इसी तरह से लास्ट तक मैं निकाल ले रही हूँ।
तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने लास्ट तक धागा निकाल लिया है और इसके आगे दो धागा इस तरह से क्रोशिया में लपेटेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे दो बार धागा लपेट लिया है। अब यहाँ पे देखिए, जो मैंने यहाँ पे दो डबल क्रोशिया बनाया था, ये देखिए फंदा दिख रहा है, इसी के फर्स्ट वाले फंदे में बनाएंगे चैन। तो इस तरह से बंद करना है, दो दो धागा रख के दो बार हम बंद करेंगे, चैन बन गया है। और देखिए जब इसको बंद करेंगे तो इसके अंदर दो धागा रख के और इसको बंद करते हुए फिर हम इसके अंदर दो धागा रखेंगे इस तरह से। तो इसी तरह से फ्रेंड्स देखिए दो दो धागा रख के इसको बंद कर लेना है लास्ट तक। तो देखिए फ्रेंड्स, एक लाइन का डिजाइन जो है कंप्लीट हो गया है। अब दूसरी लाइन हम बनाएंगे और यहाँ पे बनाएंगे एक चैन। और देखिए जो इसका फर्स्ट फंदा है फ्रेंड्स, इसके फंदे में से धागा निकाल के क्रोशिया में लेना है, नेक्स्ट वाले फंदे में से धागा निकाल के क्रोशिया में लेना है। इसी तरह से फ्रेंड्स एक एक फंदे में से एक एक धागा निकाल लेना है। तो मैं आगे बना ले रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, सभी फंदों में से मैंने धागा निकाल लिया है। इसके आगे हम बनाएंगे, यहाँ पे देखिए जो दो चैन हमने बनाया था, इसके फंदे में से चार राउंड धागा निकालना है। जैसे हमने फर्स्ट वाले डिजाइन में आपको दिखाया था, बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पे चार राउंड धागा निकाल लेना है। तो मैंने धागा देखिए निकाल लिया है। अब यहाँ पे देखिए जो डबल क्रोशिया का फंदा है, इसके अंदर हम बंद करते हुए इस तरह से पहले धागा निकालेंगे और बंद करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, बंद करते हुए इसके अंदर दो धागा रखना है। ये देखिए दो धागा हमने इसके अंदर रख लिया है, इसको बंद करेंगे और बंद करते हुए फिर इसके अंदर दो धागा रखना है। और यहाँ पे देखिए दो दो धागा रख के इसको बंद करना है फ्रेंड्स। तो लास्ट तक इसी तरह से इसे कंप्लीट करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे डिजाइन कंप्लीट हो गया है। दो डिजाइन हमने आपको बना के दिखाया, इसी तरह से डिजाइन को बढ़ाना है फ्रेंड्स। और इसके आगे दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर उसके आगे हम पत्ती बनाएंगे, फिर किनारे का डिजाइन बनाएंगे। तो देखिए जैसे हमने बना के दिखाया बिल्कुल उसी तरह से हम आगे बना ले रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस पैटर्न की लेंथ हमने बढ़ा ली है और इसकी लेंथ आप अपने अनुसार रखें, जिस चीज़ के लिए बनाएं उतना बड़ा आप बना सकते हैं। और मैंने ज़्यादा बड़ा नहीं बनाया है क्योंकि मैं आपको hairband design बनाना बताऊंगी। अब इसके आगे इसको जोड़ना कैसे है, चलिए मैं वो बताती हूँ। सबसे पहले तो हम इसको सीधा कर लेंगे और यहाँ पे बनाएंगे डबल क्रोशिया। ये देखिए पत्ती के बीच वाले फंदे में यहाँ पे एक डबल क्रोशिया तैयार करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से। अब यहाँ पे देखिए जो दूसरा इसका जोड़ है उसको लेना है और इसकी पत्ती में बनाएंगे। ये देखिए बीच वाले फंदे में यहाँ पे सिंगल क्रोशिया से इसको बंद करेंगे इस तरह से। यहाँ पे इसको टाइट थोड़ा सा बंद कर रहे हैं, ये देखिए। और इसके आगे अब दूसरा डबल क्रोशिया तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे दूसरा डबल क्रोशिया देखिए फ्रेंड्स बन गया है। अब ये देखिए जो किनारे का यहाँ पे देखिए फंदा है, इसके अंदर हमें सिंगल क्रोशिया से इसको बंद करना है इस तरह से। और इसके आगे एक चेन बनाएंगे क्योंकि धागा में थोड़ा सा ऊपर कर लेना है। अब यहाँ पे देखिए जो फंदा है इसके अंदर बनाएंगे सिंगल क्रोशिया इस तरह से। अब इसको बंद करना है फ्रेंड्स। जो देखिए हमने डबल क्रोशिया बनाया है इसी के फंदे में इसको बंद करेंगे यहाँ पे देखिए, और यहाँ पे स्लिप स्टिचिंग से इसको बंद कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स हमने इसको बंद कर लिया है। अब यहाँ पे धागा में कट कर देना है। ये ज्वाइंट हो गया है और आपको बिल्कुल पता भी नहीं चलेगा कि यहाँ पे ज्वाइंट है। इसको उल्टा करेंगे और धागे को अंदर कर लेंगे ताकि धागा ना दिखे। तो क्रोशिया की मदद से इसको अंदर कर ले रहे हैं फ्रेंड्स। और ये हेयरबैंड कंप्लीट हो गया फ्रेंड्स। एकदम से गोल बनेगा, इसका जोड़ आपको पता ही नहीं चलेगा। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, आप इस तरह से देखेंगे जोड़ को पता ही नहीं पाएंगे कि कहाँ पे जोड़ा गया था। देखिए मैं इसको गोल गोल करके चारों तरफ आपको दिखा दे रही हूँ। ये देखिए इस तरह से ये रहेगा। तो बहुत ही प्यारा सा hairband बनेगा फ्रेंड्स। आप अपने घर में अगर बच्चे हैं तो उनके लिए ज़रूर बना सकते हैं। अगर आपको तोरण पट्टी पसंद है फ्रेंड्स तो आप तोरण पट्टी का डिज़ाइन भी बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे तोरण पट्टी के लिए भी डिज़ाइन बनाया है। और फ्रेंड्स हमारा डिज़ाइन अगर आपको पसंद आया हो तो ढेर सारा लाइक दीजिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइए कि हमारा डिज़ाइन आपको कैसा लगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलती हूँ अगले video में किसी नए डिज़ाइन के साथ। Thank you.